Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ mashroom curry की रेसिपी, वो भी ढाबा स्टाइल। जी हाँ फ्रेंड, आप हमारी सब्ज़ी का लुक और टेक्सचर देखिए कितना परफेक्ट आया है। लग रही है ना perfect dhaba style mushroom curry, ऐसा लग रहा है जैसे कि ढाबे में तैयार हुई है। जी हाँ फ्रेंड, और इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और यकीन मानिए घर पे अवेलेबल सारी चीज़ों से बनाएंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही टेस्ट डिलीशियस होगा हमारी सब्ज़ी का और झटपट से तैयार हो जाएगी बिना किसी मेहनत के। और सामने से आप हमारी सब्ज़ी की कंसिस्टेंसी देखिए, ग्रेवी का टेक्सचर देखिए। आप इसे रोटी, नान, पराठे, चावल, पुलाव किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं और इसका टेस्ट इतना ज़्यादा डिलीशियस होगा फ्रेंड कि आपको लगेगा ही नहीं कि आप mashroom खा रहे हैं। इसका टेस्ट बिल्कुल चिकन के जैसा होगा। तो बनाना शुरू करते हैं dhaba style mashroom curry को। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने चार बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल को ले लिया है और जब ऑयल अच्छी तरह गर्म हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून साबुत जीरे को, एक टीस्पून साबुत धनिए को, आठ से दस काली मिर्च ली है मैंने और दो मीडियम साइज़ के प्याज को रफली स्लाइस्ड कर लिया है। और लेंगे यहाँ पर हरी मिर्च, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। और एक इंच अदरक का टुकड़ा है, सात से आठ लहसुन की कलियाँ को भी ले लेंगे। साथ ही ऐड करेंगे तीन हरी इलायची, एक मोटी इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, चार लौंग और एक छोटा टुकड़ा जावित्री का। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाते हुए हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है, जिससे प्याज का भी कच्चापन चला जाए। तो देखिए फ्रेंड, सारे चीज़ों को अच्छी तरह से भून लिया है। इस पॉइंट तक आप इसे अच्छे से भून लें जब तक प्याज में गोल्डन कलर ना आ जाए। और अब यहाँ पर ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर रफली कटा हुआ है और ऐड करेंगे एक टीस्पून के जितना नमक। और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से सॉफ्ट होने तक पका लिया है। देखिए कितनी अच्छी तरह से ये घुल चुके हैं, पक चुके हैं। तो इसे ठंडा कर लेंगे निकाल कर और इसे फाइन पेस्ट कर लेंगे। तो देखिए सेम ऑयल जो बची हुई ऑयल थी उसमें हम ऐड कर देंगे अपने तैयार किए हुए पेस्ट को और उसे अच्छे से ऐड करने के बाद ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी के पाउडर को। और बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आप बारीक कटे हुए आठ से दस लहसुन को टुकड़े ज़रूर डालें, बहुत अच्छा फ्लेवर देगा, बिल्कुल ढाबा स्टाइल। और इसे कवर करते हुए हमने अच्छी तरह से ऑयल सेपरेट होने तक भून लिया है, बीच-बीच में चला लिया था। तो अब यहाँ पर ऐड कर देते हैं अपने mashroom को। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम mashroom लिया है, जिसे इस तरह के टुकड़ों में कट कर लिया है और इसे भी अच्छी तरह से मिला लेंगे और फ्लेम को मीडियम टू लो करते हुए इसे कवर करते हुए पकाना है जब तक कि पानी सेपरेट ना हो जाए। तो देखिए अच्छी तरह से mashroom ने पानी छोड़ दिया है। तो ऐसा करने में फ्रेंड पाँच से सात मिनट लगे हैं। तो इस इसे एक बार अच्छी तरह से चला लेते हैं और ऐड कर देंगे यहाँ पर गर्म पानी एक कप के जितना और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे कवर कर देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए।
और 10 से 15 मिनट के बाद देखिए बिल्कुल तैयार है हमारा mushroom curry perfect dhaba style. ऊपर तरी बहुत अच्छी तरह से आ चुकी है। तो फाइनली फ्रेश धनिए को ऐड कर देंगे और देखिए कितनी डिलीशियस और टेम्पटिंग हमारी mashroom curry तैयार है, बिल्कुल ढाबा स्टाइल है। और इस धनिए को ज़रूर ऐड करें, एक अलग सा फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और हमारी सब्ज़ी की कंसिस्टेंसी देखिए फ्रेंड, बिना मेहनत के बहुत ही कम समय में झटपट से ये mashroom curry तैयार हो जाएगी, परफेक्ट ढाबा स्टाइल। आप इसका लुक और टेक्सचर तो देख सकते हैं। और इसे रोटी, चावल, नान, पुलाव, फ्राइड राइस किसी के भी साथ एंजॉय करें, आपको ये टेस्टी बहुत ज़्यादा लगेगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।